मुख्यमंत्री अर्विन्द केजरिवाल की प्रेस कॉन्फरेंच से सुन लेते हैं क्या कुछ केजरिवाल कह रहे हैं? अगर हमें पूरी मात्रा के अंदर अगर हमें वैक्सिन मिल जाए तो हम तीन महीने में पूरा कर सकते हैं तीन महीने में पूरा करने के लिए हमें कितनी वैक्सिन चाहिए? मोटे मोटे तौर पे मैं आपको समझाता हूँ दिल्ली की जनसंख्या दो करोड है बहुत ही मोटे मोटे तौर पे एक करोड लोग 18 से 45 साल के बीच के हैं पचास लाख लोग 18 साल से कम उम्र के हैं पचास लाख लोग 45 साल से जादा उम्र के हैं तो एक करोड अठारा साल से उपर वाले लगबग डेड़ करोड लोग हो गए पचास लाख लोग 18 साल से कम उम्र के हैं और बाकी डेड़ करोड लोग 18 साल से जादा उमर के हैं इन डेड़ करोड लोगों को 2 करोड वैक्सिन लगाने है तो 3 करोड वैक्सिन चाहिए 3 करोड में से अभी तक दिल्ली सरकार को टोटल मिलाके 40 लाख के करीब वैक्सिन मिले है तो 2.60.000.000 वैक्षिन और चाहिए तीन महीने में 2.60.000.000 वैक्षिन चाहिए लगबग मोटे-मोटे तोर पे 85.000.000 असी से 85.000.000 वैक्षिन पर मंत चाहिए अगले तीन महीने के लिए अगर इतने वैक्षिन हम लोगों को उपलब्द करा दिये जाए तो दिल्ली के हर व्यक्ति को तीन महीने के अंदर वैक्सिन करवाया जा सकता है 80-85 लाख वैक्सिन हर महीने लगाने के लिए डेली 3 लाख वैक्सिन लगाने पड़ेंगे आज हम 1 लाख वैक्सिन और अलड़ी लगा रहे हैं 100 स्कूलों में इसको जैसा मैंने बताया 300 स्कूल करने जा रहे हैं हम लोग तो हम अपनी के पैसिटी 3 लाख वैक्सिन पर डे बड़े अराम से कर सकते हैं इसमें कोई दिक्कत नहीं है अब जब कि हमने विवस्था शुरू कर ली है हमें पता है कि कैसे करनी है और अगले कुछ दिनों में करने जा रहे हैं तो 3 लाख वैक्सिन पर डे हम लगा सकते हैं दिली सरकार लगा सकती है आज की डेट में भी 1 लाख लगा रहे हैं वैक्सिन की जरूर तराजानी दिली को है तीन महीनों का लग शद्वालों और सीदे गेंद केंजर के पाले में डालते नज़ 나ारे हैं वैक्सिन कंप्रियों से जदा वैक्सिन की मांग यहां पर सामने रखी जा रहे है तीन करोड वैक्सीन जराज़ानी दिली के लोगों के लिए अर्विन केजरिवाल की तरफ से मांग यहां सामने रखी जारी है